इस वीडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उप्योग करत के रूप में किया जाता है चलिए जानते हैं इसके कुछ फाइदों के बारे में एक जिंसेंग संचत लेक्टिक एसिड को मान स्पेशियों में पुनर्वित्रित करने और इसे उर्जा में परिवर्थित करने में मदद करता है इसका इम्यूनो मॉड्यूलेक्टरी प्रभाव होता है क्योंकि यह इम्यूनोग्लोबुलिन के निर्मान को बढ़ाता है दो जिंसेंग मस्तिश्क सहित शरीर में परिसंचरण में सुधार करता है इसलिए ध्यान में सुधार करता है और मनोभरंश को रोकता है तीन बैनफोटियामाइन ट्रांसकेटोलेस गतिविधी को ब दिलताएं हो सकती है यह डाइबिटिक रेटिनोपैथी का प्रबंधन करता है चार डाइबिटिक नियूरोपैथी के रोगजिनक रूप से उनमुक प्रबंधन के बीच बैनफोटियामाइन और अलफा लिपोएक एसिड को पहली पसंद माना जाना चाहिए विडियो को पर सेट करें